Property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Rajwant Singh Mohali. दोस्तों, आज का topic fake profit. Fake profit क्या होता था? जब मैं bank में काम करता था तो हमें जो bank में ट्रेनिंग दी जाती थी कि हमने क्वार्टरली ब्याज लगाना है। जिन बंदों को हमने लोन दिया होता, जिन पार्टियों को लोन दिया होता था, हम उनका ब्याज कैलकुलेट करते थे और उनके खाते में डेबिट करके Profit एंड लॉस में जो Profit एंड लॉस हमारा होता था, पी एंड एल बोलते थे, उसमें हम क्रेडिट कर लेते थे। तो मतलब उसके अकाउंट का डेबिट बैलेंस बढ़ गया और हमारा पी एंड एल का क्रेडिट, मतलब उसमें ज़्यादा हमें अमाउंट क्रेडिट कर ली, अमाउंट ज़्यादा होगी। तो जबकि पोजीशन ये थी कि वो लोग किस्त भी जमा नहीं करवाते थे, किस्त जमा नहीं हो रही और हम Profit के ऊपर Profit दिखाई जा रही हैं। हमारे हेड ऑफिस में लगता था कि ये हमारा जो bank है बहुत ज़्यादा Profit भी चल रहा है। ओरिजिनल पोजीशन क्या थी कि वो आपका प्रिंसिपल भी डूब रहा था। इसको Fake Profit कहते हैं। दोस्तों, मनमोहन सिंह जी ने नरसिम्हन कमेटी बनाई। नरसिम्हन कमेटी में तब फैसला लिया गया जिस बंदे की तीन महीने तक किस्त नहीं आएगी उसके ऊपर हम इंटरेस्ट कैलकुलेट नहीं कर सकते और उसको हम N P A, non performing asset, मतलब एसेट तो है ये, क्योंकि एसेट हमारा इसलिए क्योंकि इससे हमें ब्याज मिलना है और ब्याज मिलना, इसको नॉन परफॉर्मिंग एसेट का नाम दिया गया। और इसके ऊपर bank ने सख्ती की। सख्ती करने के बाद bank की रिकवरी शुरू हुई, तब जाके उनकी पोजीशन ठीक हुई। Thanks to doctor Manmohan Singh, जिन्होंने bank को समझा, bank के काम को समझा और ये नरसिम्हन कमेटी बना के bank के Fake Profit को असली शीशा दिखा के, बैंकों को असली शीशा दिखा के उनको रास्ते पर लाए। यदि मनमोहन सिंह जी ना होते तो डेफिनेटली हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता और हम गलत फहमी में रह गए थे कि हमारे हमारे जो bank है सारे Profit में चल रहे हैं, हो उल्ट रहा था। इसी तरीके से यदि आप रियल एस्टेट में Fake Profit लगाते हो तो डेफिनेटली आपको मार पड़ने वाली है। हम Profit नहीं लगाना भाई। Real estate is equal to C C M, मैं हमेशा कहता हूँ C C M, calculation, comparison of rate और मैनिपुलेशन, ये तीन चीज़ों के ऊपर बेस्ड हमारा रियल एस्टेट बिजनेस है। यदि हम रियल एस्टेट बिजनेस में कैलकुलेशन, कंपैरिजन और मैनिपुलेशन नहीं करेंगे तो डेफिनेटली हम भी शायद इसी तरीके से जो हमारा Profit एंड लॉस होगा, जो Profit है वो तो हमें बहुत ज़्यादा दिखेगा, लेकिन Profit उतना हो नहीं सकता। तो हमने इस बात का ध्यान रखना है कि आपने Fake Profit से बचना है। यदि Fake Profit को बचाने में या मैनेज करने में आप कामयाब हो जाते हो तो डेफिनेटली आपकी एक्चुअल पोजीशन है जो सुधर सकती है। आज के लिए इतने। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना, इसके ऊपर चर्चा करना।
बहुत जल्द एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने आऊँगा। तब तक आप सीखते जाएं, पढ़ते जाएं और आगे बढ़ते जाओ। मैं हूं आपका दोस्त, आपका host Rajwant Singh Mohali. Thank you very much.